सो हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं about laminar air flow. So laminar air flow का ये जो कैबिनेट होता है, ये एक तरीके से हमारी एक वर्क प्लेस है, काम करने की जगह है, जहाँ पे कि आपको असेप्टिक और माइक्रो ऑर्गेनिज्म फ्री इन्वायरमेंट मिलता है। So it provide us the aseptic and micro organism free environment work place. And ये हम क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि जो भी आप यहाँ पे अंदर काम करोगे, कोई भी माइक्रोबायोलॉजी से रिलेटेड एक्सपेरिमेंट है, जैसे पोरिंग है, जो हम पोर करते हैं मीडिया को, स्टरलाइज मीडिया को पोर करते हैं ताकि उसमें कोई कंटेमिनेशन ना आए, to prevent any kind of contamination during the experiment, during pouring और ड्यूरिंग स्ट्रीकिंग, तो हम ये जो काम है वो किसके अंदर करते हैं, लेमिनार एयर फ्लो के अंदर करते हैं। या आपको प्लांट टिश्यू कल्चर करना है तो उसके लिए भी हम इसके अंदर बैठ के, मतलब जो लेमिनार एयर फ्लो है उसके अंदर ही सारा का सारा हमारा काम करते हैं। अब आपके सिर्फ जो हाथ होते हैं वो अंदर होते हैं, बाकी बॉडी आपकी बाहर होती है। सो ये क्या करता है, स्टेरिलिटी मेंटेन करने के लिए यूज़ होता है, असेप्टिक कंडीशंस मेंटेन करने के लिए यूज़ होता है। अब जो हमारे पास में लेमिनार एयर फ्लो होता है वो दो तरीके के हो सकते हैं, या तो हो सकता है वर्टिकल टाइप या फिर हॉरिजॉन्टल टाइप। अब ये जो आप देख रहे हैं ये वर्टिकल टाइप का लेमिनार एयर फ्लो है। वर्टिकल टाइप में क्या होता है कि जो आपका H E P A filter होता है, एच ई पी ए का मतलब होता है high efficiency particulate air filter. पहले इस फिल्टर के बारे में जान लीजिए। हाई एफिशिएंसी पार्टिकुलेट एयर जो ये फ़िल्टर होता है ये मामूली फ़िल्टर नहीं होता है। जैसे जो आपके नॉर्मल फ़िल्टर्स होते हैं वो आपके डस्ट पार्टिकल्स को फ़िल्टर कर देंगे ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन इसकी ये जो फ़िल्टर होता है उसकी काफ़ी ज़्यादा हाई एफिशिएंसी होती है, very high efficiency. So like about 99.97% जो डस्ट है, चाहे बैक्टीरिया है, चाहे कोई भी एनी एयरबोर्न पार्टिकल है, इवन जिसका साइज़ 0.3 माइक्रोन का भी है, उसको भी ये क्या कर देता है, फ़िल्टर कर देता है। तो इसकी बहुत ज़्यादा हाई एफिशिएंसी होती है। It can even eradicate the tiny micron size particle. जो बैक्टीरिया होते हैं बहुत छोटे साइज़ के होते हैं, उनको भी ये क्या कर सकता है, रिमूव कर सकता है। तो इस वजह से आपको क्या मिल रहा है, कंटेमिनेशन फ्री आपको स्पेस मिल रहा है। सो 0.3 माइक्रोमीटर साइज़ से भी जो छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनको भी ये क्या कर देता है, फ़िल्टर आउट कर देता है।
सो, अब ये जो हमारे पास दो टाइप के लेमिनार एयर फ्लो जो मैं आपको बता रही थी, पहला जो है हमारे पास that is vertical type, vertical laminar air flow. अब इसमें क्या होता है कि जो हेपा फिल्टर है, H E P A filter है, वो ऊपर लगा होता है। वो कहाँ लगा होता है? ऊपर लगा होता है। तो जो एयर है, एयर का जो प्रेशर है वो ऊपर से नीचे की साइड होता है। ऊपर से क्या होता है? नीचे की साइड होता है। अब ये जो आप ब्लोअर देख रहे हैं, ये ब्लोअर क्या करता है, जो बाहर की, जिस रूम में आप बैठे हो उस रूम में से जो बाहर की जो हवा है उसको खींचता है। जो आपके रूम में एयर है उसको खींचा ब्लोअर ने, उसके बाद इस एयर को खींच के वो नीचे फेंकता है। वो जो एयर ब्लोअर ने खींची वो नीचे फेंकता है, और जब वो नीचे आती है एयर तो वो एक फ़िल्टर के थ्रू होकर के नीचे जाती है। बीच में मतलब उसके रास्ते में, एयर के रास्ते में क्या पड़ा, एक फ़िल्टर पड़ा जिसको बोलते हैं हेपा फ़िल्टर। और जब ये हेपा फ़िल्टर में से गुजरती है तो वो क्या हो जाती है, सारे जो भी उसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, बैक्टीरिया है, कोई भी मतलब ज़ीरो पॉइंट थ्री माइक्रोन साइज़ का भी कोई पार्टिकल है वो भी क्या हो जाता है, फ़िल्टर आउट हो जाता है। एंड इसी वजह से जब आप काम कर रहे हो तो आपको एकदम क्लीन एयर जो है वहाँ पे ब्लो होती है, कोई उसमें कंटेमिनेशन नहीं होती है। अब जो हमारे पास दूसरे टाइप का लेमिनार एयर फ्लो है, that is horizontal laminar air flow. इसमें क्या होता है कि जो ये हेपा फिल्टर होते हैं ना, वो सामने लगे होते हैं। वो कहाँ लगे होते हैं? सामने लगे होते हैं। तो एयर का जो फ्लो है वो सामने से होता है, एयर का जो प्रेशर है वो सामने से होता है। तो इसको हमने जो लेमिनार एयर फ्लो के Types हैं, वर्टिकल में क्या हो रहा था कि जो एयर आ रही थी वो फिल्टर होके वर्टिकली आ रही थी, ऊपर से आ रही थी। और हॉरिजॉन्टल में क्या है कि जो हेपा फिल्टर्स हैं वो जहाँ पे आप बैठे हो जस्ट आपके सामने लगे हुए हैं HEPA filters. So that is the difference between vertical and horizontal laminar air flow. अब यहाँ पे तीन स्विच होते हैं लेमिनार एयर फ्लो में, तीन स्विच होते हैं। एक होता है ब्लोअर का, और एक होता है यूवी लाइट का, और एक होता है आपका लाइट का। सो, जब भी आपको काम करना है, चाहे पोरिंग करनी है, चाहे स्ट्रीकिंग करनी है, कोई भी आपको माइक्रोबायोलॉजी का एक्सपेरिमेंट करना है या फिर प्लांट टिश्यू कल्चर परफॉर्म करना है और आपको लेमिनार का काम है, laminar air flow cabinet use करने से पहले अगर जब भी आपको काम है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले सेवेंटी परसेंट इथेनॉल से उसका सरफेस जो है वो हम क्लीन करेंगे। उसके बाद हम यूवी ऑन करते हैं फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स के लिए। जब भी आपको काम करना है उससे पहले आप यूवी ऑन कर दीजिए फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स तक हम इसको करते हैं ऑन। इससे क्या होता है कि जो भी सरफेस पे कैबिनेट के अंदर, इस लेमिनार के अंदर जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे सरफेस पे, वो सारे क्या हो जाएंगे, किल हो जाएंगे।
सो यूवी से आपको क्या करना है, जब भी आप यूवी ऑन करें तो उससे दूर रहें, क्योंकि जो यूवी रेज होती है, रेडिएशन होती है, वो कार्सिनोजन होती है एंड वो आपके डीएनए में म्यूटेशन कॉज करती है। हमने थाइमिन थाइमिन डायमर की फॉर्मेशन पढ़ी थी मॉलिक्यूलर BIOLOGY के अंदर। सो वो थाइमिन थाइमिन डायमर्स का फॉर्मेशन करती है डीएनए के अंदर। सो इसीलिए हमें उससे दूर रहना चाहिए जब तक उसमें यूवी है। तो जब आप काम करने आपने शुरू किया तो आप क्या करोगे, अब 15-20 मिनट के बाद आपने यूवी ऑन रखी, उसके बाद हम उसको बंद कर देंगे। जब आप काम करने बैठोगे तो आप लाइट को ऑन करोगे, आप फ़ैन को ऑन करोगे, उसके बाद में आप अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। और जब भी आप कोई भी काम कर रहे हैं, जैसे स्ट्रीकिंग कर रहे हैं, या तो आप ग्लव्स पहन के कीजिए, या फिर अगर आप पोरिंग कर रहे हैं तो आप अपने जो हैंड्स हैं उनको 70% इथेनॉल से अच्छे से साफ़ कर लीजिए, ताकि जो भी जर्म्स वगैरह हो वो किल हो जाए। एंड उसके बाद में आप इसमें काम कर सकते हैं। एंड इस laminar airflow के अंदर बर्नर भी होता है और सिलेंडर लगा होता है साइड में, या फिर आप किसी किसी में बंसन बर्नर का भी हम यूज़ करते हैं, बट हमारे लैब में जो है उसमें बर्नर लगा हुआ है, तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं ड्यूरिंग स्ट्रीकिंग, लूप को रेड हॉट करने के लिए, उसको स्टरलाइज करने के लिए अच्छे से। सो बेसिकली आपको यही याद रखना है कि जो laminar airflow है वो दो टाइप के होते हैं, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। डिवीजन किस बेसिस पे है कि वहाँ पे हेपा फिल्टर जो है वो कहाँ लगा हुआ है। जो वर्टिकल होता है उसमें हेपा फिल्टर ऊपर लगा होता है और जो हॉरिजॉन्टल होता है उसमें हेपा फिल्टर सामने लगा होता है। और हेपा फिल्टर जो होता है उसकी बहुत ज़्यादा हाई एफिशिएंसी होती है, जैसे कि नाम भी इंडिकेट कर रहा है high efficiency particulate air filter. So वो छोटे से छोटे जो आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसको फ़िल्टर आउट कर देता है। और laminar airflow आपको क्या कर रहा है, एक वर्क स्पेस प्रोवाइड कर रहा है जो कि micro organism free environment provide कर रहा है, काम करने के लिए असेप्टिक कंडीशंस प्रोवाइड कर रहा है। एंड ताकि आपका जो भी, अ, लाइक ड्यूरिंग द एक्सपेरिमेंट आपका जो कंटेमिनेशन है हम उसको प्रिवेंट कर सके, इसीलिए हम इस चैम्बर का यूज़ करते हैं। So that's all for today. अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। And if you are new to the channel please subscribe for more updates. Thank you and have a great day.